यहां पर बीटा थर्ड अपडेट जो है वो रियल में 6 और 6i users के लिए यहां पर दिया गया है और यह रियल में 2.0 based है on android 11 और इसका जो साइज है वो 743 MB का यहां पर देखने को मिल रहा है और ऐसा कुछ अपडेट आपको देखने को मिल रहा है अब यहां पर अपडेट काफी कुछ यहां पर बक्स को गया रहा है फिक्स की गया है फर एक्जामपल अगर आप करते है इस सिस्टम की यहां पर सिस्टम की परफॉर्मस और इस्टेबिलिटी को इंप्रूब किया गया है फिक्स प्रॉब्लिटिक सम आइकन चेंजिंग फैल्यूर इश्व वाल प्रिक्रींग इशू आ रही थी वो भी fix किया गया है fix the probabilistic vibration issue while sliding the smart slide bar तो smart slide bar ऐसे यहां पर यहां पर यहां आपको देखने को मिलता है और इसको मतलब slide करने पर यहां पर कुछ vibration issue देखने को मिल रहा था वो भी fix किया गया है record कि अगर हम बात करते तो यहां पर fix the probabilistic issue that the recording list does not show the saving files यहां पर जो saving files हैं जो file आप save कर रहे थे वो recording में show नहीं कर रहा था उसको लेकर गी भी यहां पर चीजे fix की गई है रियल भी लैप कि अगर हम बात करते तो fix the probabilistic automatic create the time list while switching to the dark mode तो यहां पर dark mode से related जो भी time limit था उसको यहां पर switch करने में कुछ issues आ रहे थे वो भी fix किया गया है इसके बाद अगर हम camera की बात करते है optimize the smoothness of continuous capture in the photo mode of the rear camera तो यहां पर smoothness जो है वो rear camera में optimize की गई है यहां पर कुछ जो भी मतलब photo mode में यहां पर काफी जाज़ा smoothness देखने को मिल रही होगी उसको लेकर के यहां पर fix किया गया है साथ ही साथ यहां पर video mode में भी जो optimization है वो की गई है वो smoothness को लेकर के optimize the smoothness of switching the mode from portrait mode to others तो portrait mode से other mode में जाने पर भी जो smoothness है उसको यहां पर कम किया गया है उसको यहां पर optimize किया गया बिसिकली optimize the preview image effect for the 10x zoom in the night mode in dark condition यहां पर dark condition में 10x zoom को लेकर के optimization की गई है ताकि image का जो effect है वो सही रहे और इसको लेकर के optimization basically की गई है तो ऐसा कुछ यहां पर चीजे fix की गई है साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं तो यहां पर साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं तो यहां पर fix the problem screen flicker issue while the camera recognizes faces तो यहां पर screen flickering को लेकर के जो भी issues थे वो fix किया गया है इस time camera face को recognize कर रहा होता है उस time लेकर के उस time पर जो screen flickering आ रही थी उसको लेकर के यहां पर fix किया गया है इसकी बात अगर हम बात करते हैं यह फिक्स ब्लैक बार flashing issue while entering thumbnail after capturing photo in the 64 megapixel mode तो 64 megapixel mode में जो thumbnail का issue था flashing issue while entering thumbnail after capturing photo mode in the photo in the 64 megapixel mode तो 64 megapixel में जो capturing का issue आ रहा था thumbnails का वो अभी fix किया गया है ऐसा कुछ यहां पर update आपको provide किया गया है तो यह कुछ update है जो की बीटा 3rd इस बार जो है वो provide किया गया है बाकी मैंने आपको update का size भी बता दिया सब कुछ बता दिया अगर आपको मिला तो प्लीज मुझे comment में mention जरूर से करना अगर आपको मिला तो प्लीज मुझे comment करके जरूर से बताना कि आपको यह update मिला या फिर इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी आप मेरे को बता सकते हो tag करके तो ऐसा कुछ update दो से मिला है realv6 and 6i के लिए और होप करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगी पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल जो उसे सब्क्राइब करते हैं मिलते हैं आप से नेक्ट वीडियों तब तक लिए बाबाई डिस्क्रिप्शिन में सोचल मेड़ा के लिंक से तो वहां पर जा करके फॉलो करना बिलकुल मुत भूलना तब तक लिए बाबाई जो प्लीज प्लीज वां पर जाबाई